नमस्कार दोस्तों, आज हम धातु और अधातु यानी metals और non-metals पर कुछ चर्चा करेंगे। यह इस विषय पर दूसरी वीडियो है और अभी तक आप धातुओं और अधातुओं के भौतिक गुण जैसे चमक, कठोरता, तन्यता आदि देख चुके हैं और उन पर आधारित इनमें अंतर करना जान चुके हैं। आइए अब आगे देखते हैं। इस विषय में आज हम पहले धातुओं और अधातुओं के रासायनिक गुणों के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम उनकी oxygen, जल, अम्लों और क्षारों के साथ अभिक्रियाएँ देखेंगे, फिर विस्थापन अभिक्रियाओं पर कुछ चर्चा करेंगे और अंत में धातुओं और अधातुओं के उपयोग पर कुछ चर्चा करेंगे। आइए अब धातुओं और अधातुओं के रासायनिक गुणों पर चर्चा करते हैं। इसमें सबसे पहले हम oxygen के साथ उनकी अभिक्रियाएँ देखेंगे। आइए पहले धातुओं पर चर्चा करते हैं। आप सब आयरन में जंग लगने की परिघटना से परिचित हैं ही। जब आयरन की वस्तुओं को लंबे समय तक नम वायु में खुला रखा जाता है, तब इन यह अभिक्रिया होती है जिसमें जंग बनता है, जिसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। यदि लगभग एक चम्मच जंग को पानी में घोला जाए तब एक निलंबन प्राप्त होता है और इसका लाल और नीले लिटमस पत्रों साथ परीक्षण करने पर हमें प्राप्त होता है कि लाल लिटमस पत्र नीले में बदल जाता है, यानी जो यह विलयन है वह क्षारीय है। बिल्कुल इसी तरह कॉपर के बर्तन को लंबे समय तक नम वायु में खुला रखा जाए तो उन पर एक हल्की हरी परत बन जाती है। यह हरी परत कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट का मिश्रण होती है। इस मिश्रण का परीक्षण करने पर भी हम पाते हैं कि यह क्षारीय मिश्रण है। तीसरे उदाहरण के तौर पर आप मैग्नीशियम ले सकते हैं। oxygen के साथ अभिक्रिया में यह मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है और मैग्नीशियम ऑक्साइड को पानी में घोलने पर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनता है, जो कि फिर से एक क्षारीय पदार्थ है। इन तीनों धातुओं में आपने देखा कि जो ऑक्साइड्स हैं वह क्षारीय हैं। सामान्यतः धात्विक ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं। आइए अब अधातुओं के oxygen के साथ अभिक्रियाएँ देखते हैं। इसमें हम सल्फर का उदाहरण देखेंगे। चूर्णीय सल्फर की कुछ मात्रा को एक चम्मच में लेकर गर्म करने पर एक गैस उत्पन्न होती है। इस गैस को एक गैस जार में कैद किया जा सकता है, जिसमें पानी मिलाकर एक विलयन मिलेगा। इस विलयन का लाल और नीले लिटमस पत्र के साथ परीक्षण करने पर हमें प्राप्त होगा कि नीला लिटमस पत्र लाल में बदल जाता है, यानी यह विलयन अम्लीय है।
अब इसमें हुए अभिक्रियाएँ हैं कि सल्फ़र गर्म करने पर oxygen के साथ अभिक्रिया करके सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस बनाता है और यह गैस जल के साथ मिलने पर सल्फ्यूरस अम्ल बनाती है। सल्फ्यूरस अम्ल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। सामान्यतः अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं। अभी देखे उदाहरणों पर आधारित आप कह सकते हैं कि धात्विक ऑक्साइड क्षारीय प्रकृति के होते हैं, क्योंकि वह लाल लिटमस पत्र को नीले में परिवर्तित करते हैं और अधातुओं के ऑक्साइड अम्लीय प्रकृति के होते हैं, यानी वह नीले लिटमस पत्र को लाल में परिवर्तित करते हैं। अब हम देखते हैं कि धातु और अधातु किस प्रकार जल से अभिक्रिया करते हैं। पर पहले मैं आपको यह बताना चाहती हूँ कि सोडियम धातु एक बहुत ही अभिक्रियाशील धातु होता है, जो oxygen और जल के साथ अत्यंत तीव्र अभिक्रिया करता है, जिसके कारण उसे मिट्टी के तेल में संचित रखा जाता है। तो यदि सोडियम का एक छोटा सा टुकड़ा जल के बीकर में डाला जाए तो जो अभिक्रिया होती है वह कुछ इस प्रकार दिखती है। इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत ही अधिक ऊष्मा उत्पन्न हुई है, यहाँ तक कि पानी और बीकर भी गर्म हो जाते हैं। इसी तरह जो अधिकांश धातु हैं वह जल के साथ अभिक्रिया करते हैं, परंतु सभी इतनी तीव्र नहीं होती। जैसे उदाहरण के लिए आप आयरन ही देख लीजिए, जो पानी के साथ बहुत ही धीमी अभिक्रिया करता है। परंतु दूसरी ओर जो अधातु हैं वह जल से अभिक्रिया नहीं करते, यद्यपि वे वायु में बहुत सक्रिय हो सकते हैं, जैसे कि फास्फोरस, जिसे खुला रखने पर आग ही पकड़ लेता है। फास्फोरस को वायुमंडलीय oxygen का संपर्क ना हो, इसलिए उसे जल में रखा जाता है, क्योंकि अधातु जल से अभिक्रिया नहीं करते। आइए अब देखते हैं कि धातु और अधातु अम्लों के साथ किस प्रकार व्यवहार करते हैं। इसके लिए हम कुछ धातु और अधातु लेंगे और उनका तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रियाएँ देखेंगे, सामान्य ताप पर और गर्म करने पर। इसमें हमें यह प्राप्त होगा। आप पाएँगे कि धातु सामान्यतः अम्लों से अभिक्रिया करते हैं और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं जो पॉप ध्वनि के साथ जलती है। साथ ही आप पाएँगे कि अधिक अभिक्रियाशील धातु जैसे मैग्नीशियम और एल्यूमीनियम सभी स्थितियों में अभिक्रिया दे देंगे, परंतु कुछ धातु ताप बढ़ाने पर अम्ल से अभिक्रिया करेंगे, जैसे आयरन जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से गर्म करने पर ही अभिक्रिया करेगा। परंतु और भी कम अभिक्रियाशील धातु जैसे कॉपर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ गर्म करने पर भी अभिक्रिया नहीं देगा, परंतु सल्फ्यूरिक एसिड के साथ अभिक्रिया कर लेता है। और आप यह भी पाएँगे कि सामान्यतः अधातु अम्लों से अभिक्रिया नहीं करते, जैसे यहाँ हमने कोयले और सल्फ़र का उदाहरण लिया है।
आइए अब देखते हैं कि क्षारों के साथ धातु और अधातु किस प्रकार व्यवहार करते हैं। इसके लिए हम सोडियम का उदाहरण देखेंगे। कुछ पानी में सोडियम की तीन चार टिक्कियाँ मिलाकर हम एक ताज़ा सोडियम हाइड्रोक्साइड का विलयन बना सकते हैं। इसमें एल्यूमीनियम की पन्नी का एक टुकड़ा डालने पर यदि जलती हुई माचिस की तीली बीकर के मुँह के निकट लाएँ तो हमें एक पॉप ध्वनि सुनेगी। यह हाइड्रोजन गैस की उपस्थिति दर्शाती है, यानी धातु एल्यूमीनियम सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करता है। सामान्यतः अधिकतर धातु सोडियम हाइड्रोक्साइड या और क्षारों के साथ अभिक्रिया करने पर हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करते हैं, परंतु अधातु क्षारों से अभिक्रिया नहीं करते। अब हम विस्थापन अभिक्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम एक बहुत ही दिलचस्प प्रयोग देखेंगे, जिसमें हम पाँच बीकर लेंगे ए बी सी डी और ई और उनमें निम्नलिखित पदार्थ डालेंगे। बीकर ए में कॉपर सल्फेट और जिंक का टुकड़ा, बीकर बी में कॉपर सल्फेट और लोहे की कील, बीकर सी में जिंक सल्फेट और तांबे की छीलन, बीकर डी में आयरन सल्फेट और तांबे का छीलन और बीकर ई में जिंक सल्फेट और लोहे की कील। अब इन बीकरों को बिना छेड़े कुछ समय के लिए रखा जाएगा। कुछ समय बाद आप देखेंगे कि बीकर सी, डी और ई में कुछ परिवर्तन नहीं आया है, परंतु बीकर ए में कॉपर सल्फेट का नीला रंग अदृश्य हो चुका है और बीकर बी में विलयन अब हरे रंग का है। साथ ही ए और बी में कॉपर का एक लाल चूर्ण बीकर के पेंदे पर जमा होगा। इधर जो अभिक्रियाएँ हुई हैं, उन्हें इस प्रकार लिख सकते हैं। बीकर ए में कॉपर सल्फेट के विलयन से जिंक कॉपर को विस्थापित करता है और रंगहीन जिंक सल्फेट बनाता है और बीकर बी में कॉपर सल्फेट के विलयन से आयरन कॉपर को विस्थापित करता है और हरे रंग का आयरन सल्फेट विलयन बनाकर कॉपर का एक लाल चूर्ण पेंदे पर जमा हो जाता है। यहाँ आपने देखा कि बीकर ए में जिंक कॉपर को विस्थापित कर पा रहा है, परंतु सी में कॉपर जिंक को प्रतिस्थापित नहीं कर पा रहा। इसी तरह बी में आयरन कॉपर को विस्थापित कर रहा है, परंतु डी में कॉपर आयरन को विस्थापित नहीं कर पा रहा। साथ ही बीकर ई में आयरन जिंक को भी विस्थापित नहीं कर पा रहा। यह सभी अवलोकन एक तथ्य पर आधारित हैं, जिसके अनुसार एक अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु को विस्थापित कर सकता है, परंतु कम अभिक्रियाशील धातु अधिक अभिक्रियाशील धातु को प्रतिस्थापित नहीं कर सकता।
अवलोकन पर आधारित हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जिंक, कॉपर और आयरन में जिंक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है, उसके बाद आयरन और फिर कॉपर। अब हम धातुओं और अधातुओं के उपयोग पर कुछ चर्चा कर लेते हैं। आप खुद ही अनुमान लगा सकते हैं कि दैनिक जीवन में अनेक वस्तुओं में धातुओं का उपयोग होता है, जैसे मशीनें, मोटर गाड़ियाँ, वायुयान, रेलगाड़ियाँ, उपग्रह, औद्योगिक साजो सामान, खाना बनाने के पात्र आदि। और अधातु तो हमारे जीवन के लिए ही आवश्यक हैं, जैसे oxygen, जिसे सभी सजीव श्वसन के समय अंदर लेते हैं, एक अधातु है। उर्वरकों में पौधों की वृद्धि हेतु नाइट्रोजन और फास्फोरस का प्रयोग करा जाता है। जल शुद्धिकरण प्रक्रम में क्लोरीन को प्रयोग करते हैं और बैंगनी रंग का विलयन, जिसे एंटीबायोटिक के रूप में आप लगाते हैं, उसमें आयोडीन, जो एक अधातु है, वह होता है। इस तरह आप अनुमान लगा सकते हैं कि दैनिक जीवन को सरल बनाने में धातुओं और अधातुओं का बहुत उपयोग होता है। आइए अब एक बार देख लेते हैं हमने आज क्या-क्या सीखा। पहले हमने धातुओं और अधातुओं के रासायनिक गुणों पर कुछ चर्चा करी, जिसमें oxygen, जल, अम्लों और क्षारों के साथ उनकी अभिक्रियाएँ देखी और फिर विस्थापन अभिक्रियाओं पर चर्चा करी। दूसरा, हमने धातुओं और अधातुओं के दैनिक जीवन में उपयोग देखे। इसी के साथ हमारा यह विषय समाप्त होता है। दोस्तों, यह हमारा एक नया सेक्शन है जिसमें हम आपकी अंग्रेजी शब्दावली में कुछ नए शब्द जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। तो आज का पहला शब्द है इमेजिनेशन, जिसका अंग्रेजी में मतलब है the faculty or action of forming new ideas or images or concepts of external objects not present to the senses, यानी कल्पना। और दूसरा शब्द है independent, free from outside control, not subject to another's authority, यानी स्वतंत्र। आशा है आपको यह वीडियो पसंद आई और इससे आपकी कुछ मदद हुई। कोरोना के इस समय में सुरक्षित रहें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।